प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की अध्यक्षता में हुई केंद्री मंत्री मंडल की बैठक में कॉमन एलिजिबिलीटी टेस्ट करवाने के लिए नेशनल रिक्रूट्मेंट एजनसी बनाने की मनजूरी दे दी गई है केंद्र के इस फैसले से नौकरी तलाश रहे युवाओं को फाइदा होगा कॉमन एलिजिबिलीटी टेस्ट की मेरिट लिस्ट तीन साल के लिए वैद रहेगी ये परिक्षाएं साल में दो बार होगी केंद्रे मंत्री प्रकास जावडेकर ने इस संबद में जनकाली देते हुए बताया कि देश की युवाओं की पुरानी मांग थी इससे युवाओं को हर अस्तर पर लाप मिलेगा इस एक निरने से नाशनल रिकूट्मेंट एजनसी से एक परिक्षाएं उससे उनकी तकलीब भी दूर होगी उनका पैसा भी बचेगा और मांसिक स्वास्टे भी ठीक रहेगा केंद्र सरकार के इस फैसले पर छात्रों की सकरात्मा प्रतिकरिया सामने आई है युवावनी केंद्र के इस फैसले का स्वागत करते हुए कहा कि इससे प्रतियोगीता परिक्षाओं और नौकरी के लिए राहे आसान होगी अब एक परिक्षा होगी और अलग अलग छेत्रों में वो जा सकेंगे इसलिए जो है राश्टि भरती एजंसी का गठन किया गया है और इसमें यह इसमें सी इटी होगा जो कि हम लोग कह सकते हैं समान पातरता परिक्षा होगा आने वाले समय में इसका लाभ भी मिलेगा 2021 यह चालू होने वाला है श्री नरंदर मोधी जी का यह जो फासला है यह स्वागत ही होगी है और मुझे लगता है कि यह एक अच्छा पहल है उनके द्वारा एक अच्छा फासला किया गया है